नमस्कार आप देख रहे हैं रिपोर्टर जी गोवा और मैं हूँ आपके साथ रियाकुमारी पंजीर राज्य सरकार ने manufacturing, hospitality, construction, hospitals और retail establishment के लिए नियुतम मश्दूरी में औसत सो रुपे की बड़ोत रिकी है जी हाँ, अधिसूचना की अनुसार क्रमचारी के skills और seniority के अधार पर नियुतम वेतन अब 407 रुपे से 507 रुपे प्रति दिन की बीच होगा 11 गर्स को एक अधिसूचना के माध्यम से लेबर और रोजगार विभाग ने कहा है सलाकार बोर्ट की सला पर विचार करने के बाद विभिन श्रेनियों के करमचारियों को दे न्यूतन वेतन दरू में वृद्धी की है कमर्शल मनिफाक्चरिंग और सेवा गतिवीदों में लगे किसी भी कमर्शल इंटरप्राइजस कंस्रक्शन यूनिट्स इंडस्ट्रिल इस्टाबिश्मेंट और फर्मस्क्यूटिकल यूनिट में तर्क और स्किल्ड नौक्रियों के लिए प्रति दिन 530 रुपे का भुगतान किया जाएगा जबकि हाई स्किल्ड वोकर्स को प्रति दिन 565 रुपे का न्यूतन वेतन दिया जाएगा अधिसूचना में कहा गया है पुरुष महिला और ट्रांसजेंडर शम्मेकों को श्रेनी और समान काम के लिए संशोदत मजदूरी की समानदरों का भुगतान दिया जाएगा मोल वेतन की न्यूतन दरों के अलावा करमचार्यों को 105 रुपे का विशय भत्ता या परिवर्थनिय महंगाई भत्ता भी दिया जाएगा अवर सचीव ने कहा प्रस्ताफ पर जनता से प्राप्त अपत्यों और सुझावु पर सलाकार बोट द्वारा विचार किया गया है सची लाब टेक्निशियल, एक्सरे टेक्निशियल, वरिश, फीजियो थरेपिस्ट और अन्य जैसे हाइस्किल वोकर्स को प्रति दिन 570 रुपे का भुगतान करना होगा जबकि जूनियर चिक सालों आयवेद डॉक्टर और ओफिस सुपी टेंडेंस को प्रति दिन 520 रुपे का भुगतान क्या जाएगा अस्पतालों में सुपर्वाइजर, सीनियर अकाउंटेंस और हैट क्लर्क्स को न्यूतम वेतन के रुपे में 565 रुपे प्रति दिन का भुगतान क्या जाएगा सिनारिटी के अधार पर नर्स न्यूतम वेतन 518 रुपे से 520 रुपे प्रति दिन के लिए पात रहे जबकि वार्ड ओडिटरी और एसिस्टन को प्रति दिन 480 रुपे मिलते हैं तो आज के सिपोर्ट में बस इतना ही इसे तरह देखते रहे है रिपोर्टर जी गोवा थन्यवाद अगर आप हमारी चानल पर नई है तो चानल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें